अज हम में परहेंगे अन्टमेबा हिस्टोलाइटी का यहाँ पर कवर होगा तो क्लासिफिकेशन देख लेते हैं है है वेसिस पे कहां पर ही रहते हैं उसके वेसिस पे अन्टमेबा हिस्टोलाइटी का फ्री लेविंग जो होता है वो जेनरली फ्री होते हैं और अपर्चनेश्टिक होते हैं इसका एक्जमपल है कंतहमेबा स्पेशिस नैगलियरा फालोरी काफी डेंजरेस होते है नैगलियरा फालोरी का एक और जो करेक्ट्रेस्टिक है एसेट के एंस एक गरते जेनर रिज़ को यहांद से हमचिद में परेंगे होगर अन्टो में हिस्टोलाई ठीक का और या एक एक करके डिस्टिंगुज कर पाना उतना पॉसिविल नहीं है, हमें स्पेशल स्टेज में अगेरा चाहिए होता है, इन्हें डिस्टिंगुज करने के लिए, अगर एपीडोमी लिवर्जी देखे तो इन डिजिस का जो जो इंडोमी बाहस्टोलाइटिक से होते है, ऐसे इसका प्रिविलेंस हम देखे तो चायना, सेंट्रेल और साओथ अमरिका एं इंडियन अफ़ कॉंटिनेंस अरौन आउं तेन परसेंट आप एंडोमीलियोन इंफेक्ट कर चुके है, और आमियवा, थाद मोस्त कमोन परासाइटी कॉस अव देथ, 50 मिलियोन केसे और वन 15% जो है पोपुलेशन ओफ इंडिया देयर इंफेक्ट अल्री इंफेक्टेट फॉम एंटर्मेवर स्पेसिस स्टेट वाइज रेंख ऐसे भी जाता है मतलब परसेंटेज वाइज 3.6% से 47.4% तक का भी रिश्यो है सबसे ज्यादा महराष्ट्र उसके बाद तमिल नाडू उ चलिह मॉर्फोलोजी देखते हैं मॉर्फोलोजी में जो एंटरमिवा हिस्टोलाटिका का मॉर्फोलोजी है बेसिक मॉर्फोलोजी तीन फर्म में एक्जिस्ट करते हैं ट्रॉफोजाट फर्म पीसिस्ट फर्म एंड सिस्ट फर्म अब ट्रॉफोजाट फर्म हम देखे तो यह from generally 12-60 micron का होता है, just 12-60 micron, cytoplasm is divided into two part, ectoplasm which is clear, endoplasm which is granular, आप यह आपे देख सकते है, प्रोफोजाइट का, यह जो cytoplasm हो गया, दो पार्ट में divided हो गया, this clear portion is the ectoplasm and the inside the granular portion is the endoplasm, this granular portion has RBC, WBC, this is food vacuole, the granular portion contain this type of things, the RBC to be remembered, it is not always present, this is karyosm, the nucleus consists of karyosm, the peripheral comatine granules and some spokes like structure, endoplasm which is generally granular, it contains WBC, RBC, food vacuole etc., the RBC is usually present in the stage of invasion, when the invasion is used, it is generally present, एक्रश Warumड खाय पूदबर पूदा ट्पय शच्ट व्यार ट्पक पा शच्ट व्या ट्रॉट च pensar फिंग एल यॉ जाग बिजूथ तॉज़ घा, कफ़ólर्पोड यॉ ञाउन ट्युर मि YO न थार भुट फिंगाि टॉड़ एल लग गोडिक फॉड़ यॉ न चुर ङल जौ तॉ The P-Cystic Firm is the intermediate stage between the Drophozoate Firm and the Cyst Firm. The structure is oval, Pseudopedia is blunt, no food vehicles, no RBC only, nuclear 하면液 Ecoчи Δrinksen CO drie Pceudopedia is little bit blunt and the structure is oval. सेस्ट, सेस्ट, सेस्ट is the infective stage or diagnostic form of the parasite found in the fishes 10 to 20 micron in size, nuclear structure is same as in trophozoate it may be uninucleated, it may be binucleated, it may be quadrinucleated, nuclear division is there cytoplasm has chromatin body, just check the structure of unilateral cyst, these are the chromatin bodies this is the glycogen mass, this is the nucleus so this is morphology, we will study the pathogenesis, lab diagnosis and life cycle in another video thank you